सरकारी कर्मचारियों के मकान किराए भत्ते यानी कि हाउस रेंट अलाउंस को लेकर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। एक महत्वपूर्ण जानकारी हमारे सभी दोस्तों के लिए। यदि आप एक सरकारी कर्मचारी हैं, सरकारी आवास में रहते हैं या फिर नहीं रहते हैं, यदि आपको HRA मिलता है तो ये वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट ने सरकारी कर्मचारियों को मिलने वाले मकान किराए भत्ते को लेकर एक बड़ा फैसला दिया है। तो क्या ये फैसला दिया है, जानने के लिए बने रहें इस वीडियो के लास्ट तक। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने अपने एक फैसले में कहा है कि एक सरकारी कर्मचारी जो कि अपने पिता को आवंटित किराए से मुक्त आवास में रहता है, तो वह सरकारी कर्मचारी किसी भी हाउस रेंट अलाउंस का दावा करने का हकदार नहीं है। बड़ा फैसला ये माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया है। न्यायमूर्ति बी आर गवई और न्यायमूर्ति संदीप मेहता की पीठ ने अपीलकर्ता के खिलाफ HRA वसूली नोटि, नोटिस को बरकरार रखते हुए कहा कि जम्मू और कश्मीर सिविल सेवा मकान किराया भत्ता और शहर मुआवजा भत्ता नियम उन्नीस सौ बानवे के तहत सेवानिवृत्त पिता द्वारा सेवानिवृत्त होने पर HRA का दावा नहीं किया जा सकता है। इसलिए अपीलकर्ता को लगभग चार लाख रुपए का भुगतान करने के लिए वसूली नोटि, नोटिस जारी करना उचित था, जिसे उसने पहले HRA दावे के रूप में हासिल किया था। अदालत ने आगे अपने फैसले में कहा कि अपीलकर्ता एक सरकारी कर्मचारी होने के नाते अपने पिता, जो कि एक सेवानिवृत्त सरकारी कर्मचारी है, उसके आवंटित किराया मुक्त आवास साझा करते हुए HRA का दावा नहीं कर सकता था। इस मामले में HRA वसूली के लिए जारी होने वाले आदेशों में कोई खामी नहीं है जिसके लिए हस्तक्षेप की आवश्यकता हो। तो ये माननीय सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि यदि एक सरकारी कर्मचारी जो कि अपने किसी भी जान पहचान वाले के साथ में सरकारी आवास में रहता है, तो उस सरकारी कर्मचारी को भी मकान किराया भत्ता नहीं दिया जाएगा। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए पहले से ही ऐसे नियम मौजूद हैं जिसमें यह साफ लिखा हुआ है कि यदि एक सरकारी कर्मचारी अपने ही किसी फैमिली मेंबर के साथ में सरकारी आवास शेयर करता है या सरकारी आवास में रहता है, तो उस सरकारी कर्मचारी को मकान किराया भत्ता नहीं दी जा नहीं दिया जाएगा। और अब ये माननीय सुप्रीम कोर्ट ने भी बड़ा फैसला दे दिया है। और अब यदि कोई सरकारी कर्मचारी अपने किसी भी परिचित के साथ या परिजन के साथ सरकारी आवास में रहता है या उसे साझा करता है, तो उस कर्मचारी को भी मकान किराए भत्ते का भुगतान नहीं किया जाएगा। यदि उसने गलती से भुगतान ले भी लिया है तो उसकी रिकवरी भी यहाँ पर उससे कर ली जाएगी। तो ये बड़ा फैसला माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया। इसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें जिससे आपके दोस्तों के पास में ये खबर पहुंच सके और वो भी माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिए गए इस फैसले के बारे में जान सकें। चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें हर एक यूजफुल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।